शहर की ताज़ा खबरें देखने के लिए INBCN news को यूट्यूब पर लाइक करें, सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन दबाना ना भूलें। नो स्कूल नो फीस की मुहिम के चलते सोमवार को पालकों ने दिल्ली पब्लिक स्कूल पर अपनी मांगों को लेकर जबरदस्त प्रदर्शन किया। पालकों ने अपनी हो रही अनदेखी के चलते विदर्भ पेरेंट्स एसोसिएशन के अध्यक्ष संदीप अग्रवाल को हस्तक्षेप की मांग की है।
संदीप अग्रवाल ने प्रदर्शन स्थल पर जाकर पालकों से मुलाकात कर उनकी समस्या स्कूल प्रबंधन के सामने रखी, लेकिन उन समस्याओं को लेकर स्कूल प्रबंधन गंभीर नहीं दिखा और टाल मटोल का रवैया अपनाने की बात की। स्कूल प्रबंधकों द्वारा वहां पुलिस भी बुला रखी थी, जिसका पालकों ने विरोध किया। हाल ही में ऐसा देखने में आया है कि कई सीबीएसई स्कूलों ने फीस की मांग चालू कर दी है, जो कि पूरी तरह से मानवता के खिलाफ व गैर वाजिब है। स्कूल संचालकों को शर्म आनी चाहिए कि प्रति वर्ष फीस के करोड़ों रुपए डकारने के बाद भी इस तरह के संकट काल में गैर जवाबदारी बर्ताव कर रहे हैं। कई स्कूलों द्वारा ऑनलाइन पढ़ाई का ढोंग किया जा रहा है। यह सब केवल फीस वसूलने का बहाना है। स्कूल सरकारी आदेश के विपरीत स्कूल से कमर्शियल एक्टिविटी जैसे कि कॉपी, किताब बेचना आदि कर रही है, जिस पर तुरंत कार्रवाई की आवश्यकता है। वहां मौजूद पालकों ने कहा कि अगर ऐसा ही रवैया रहा तो वहां अपने बच्चों को एक साल स्कूल से ड्रॉप आउट करा लेंगे और जब तक कोरोना की वैक्सीन नहीं आ जाती तब तक वे अपने बच्चों को स्कूल नहीं भेजेंगे। अग्रवाल ने कहा कि देश बहुत कठिन परिस्थिति से गुजर रहा है। कोविड 19 ने सभी की आर्थिक रूप से कमर तोड़ दी है। लॉकडाउन के चलते देश के सभी परिवार आर्थिक नुकसान का सामना कर रहे हैं। इस दौरान अपने आप को और परिवार को इस महामारी से बचाने में हर नागरिक जद्दोजहद कर रहा है। तकरीबन प्रदेश की सभी स्कूल 10 मार्च से बंद पड़ी है और छात्र अपने घर पर ही पढ़ाई करने पर मजबूर है। कई स्कूलों में परीक्षाएं भी नहीं हो पाई है। इस वर्ष मार्च से मई की फीस माफ की जाना आज की आवश्यकता है। जिन पालकों ने इन माह की फीस पहले ही भर दी थी, उन्हें उसका क्रेडिट दिया जाए और वर्ष 2020 से 21 में उतना पैसा कम किया जाए। इस मौके पर पंकज जैन, सुरेश हसवानी, महेश गिडवानी, उदय गहने, नितेश, अभिषेक बेलसरे, हितेश अग्रवाल, सुनीता जोशी, कपिल चौरसिया, धर्मेश जोशी, विजय कुकरेजा, रोशन शाहू, विक्रम राव अन्य उपस्थित थे। INBCN से दीपिका धनेश्वर की रिपोर्ट।